नवस्कार दोस्तों, Only Real Stories में आपका स्वागत है प्रवती जी को फोन कर लेकिन उसके बाद भी अख्लेस यादव ने उनको फोन नहीं किया लेकिन मैंने बड़े होने का फर्ज निभाया और मत गन्ना के दिन यानी 23 मई को उने फोन कर डिमपल और परिवार के दूसरे सदस्यों के हारने पर अफसोच जताया उन्होंने का कि 30 जून को जब मैंने दिल्ली की मिटिंग में गड़ बंदन तोड़ने की बात की उसके बाद भी उन्होंने मुझे फोन नहीं किया उन्होंने का कि अखिलेश के सरकार में याधों को छोड़ कर दूसरे पिछड़ों को साथ ना इंसाफी हुई इसलिए पिछड़ों ने उनको वोट नहीं दिया मैयावती ने ना सिर्फ अखिलेश याधो पर आरोप लगए बलकि उन्होंने मुलायम सिंग याधो को बे नहीं छोड़ा उन्होंने कहा कि मुझे ताज करेडर केस में फसाने वालों में ना केवल बीजेपी थी बलकि मुलायम सिंग याधो का भी महतपून रोल था लेकिन मैंने इसे भूल कर भी मुलायम के लिए वोट मांगी लेकिन अखिले सियादाओं ने इसकी कदर ही नहीं की मायवती के नारोप के बाद समाजवादी पार्टी ने भी बसपा सुंप्रिमों पर प्लटवार किया है सपा के राष्ट्य सची और मुख परवक्ता राजिंदर यादाओं ने कहा कि मायवती के आरोप पूरी तरह से गलत है क्योंकि हमारे राष्ट्य अधख्स अखिले सियादाओं का चरितर किसी को धोका देने वाला नहीं है उन्होंने कहा कि सपा सम्विधान का सम्मान करती है और समाजवाती विचार धारा पर विश्वास करती है उन्होंने ये कहा कि कोई कुछ भी कहे लेकिन उन्होंने कभी मयवती पर व्यक्तिगा टिपनी नहीं की सप्पा ने हमेशा बहतर काम करने और सब को साथ लेकर चलने का काम किया है और गड़बंदन का धर्म भी पूरी मंदारी से निभाया है इसलिए ये सब आरोप पूरी तरह से बेबुनियाद है चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेर भी करें